Hi guys, welcome you all to the channel. Friends, आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं। कई बार हमारे साथ ऐसा होता है कि हमारा चेक बैंक से रिटर्न आ जाता है, cheque bounce हो जाता है और हम सामने वाली पार्टी को जिससे पैसा लेना होता है उसको फ़ोन कर करके थक जाते हैं कि हमारा पैसा प्लीज़ रिटर्न करो। बट कई बार ऐसा होता है कि पार्टी रिटर्न नहीं करना चाहती तो वो टालते रहती है आज कल आज कल बोल के, और फिर ऐसे में कई बार साल, महीने और साल भी निकल जाते हैं। तो ऐसे में हमारे पास क्या लीगल ऑप्शन अवेलेबल है, क्या लीगल रेमेडी अवेलेबल है, हम उस पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Section 138 to 142 of negotiable instrument act deal करता है cheque bounce होने के केसेस में, और बेसिकली ये सेक्शंस इंक्लूड करा गया था 1988 में, सो that लोगों का चेक जैसे इंस्ट्रूमेंट पे भरोसा बना रहे, लोग चेक से ट्रांजैक्शन करें और चेक से ट्रांजैक्शन इंक्रीज करने के लिए बेसिकली ये कंपोनेंट इंक्लूड करा गया था। तो अब जानते हैं cheque bounce होता है तो हमको कैसे मालूम चलेगा कि चेक क्यों बाउंस हुआ है, क्या रीजंस है। तो इसके बेसिकली तीन रीजंस होते हैं। फर्स्ट, इनसफिशिएंट फंड। अगर अकाउंट में सफिशिएंट फंड नहीं है तो ऐसे में बैंक चेक आपको रिटर्न भेज देता है। सेकंड कंपोनेंट होता है इसका कि अगर अकाउंट में क्लोज हो गया हो, अगर अकाउंट क्लोज हो गया है तो ऐसी सिचुएशन में बैंक रिटर्न भेज देता है। कभी-कभी क्या होता है कि चेक इशू करने के बाद अकाउंट होल्डर अकाउंट को बंद करा देता है, क्लोज करा देता है। तीसरा सिचुएशन ऐसा होता है कि जब स्टॉप पेमेंट का नोटिस चला गया बैंक को, अकाउंट होल्डर बैंक को स्टॉप पेमेंट का नोटिस दे देता है, उसको इंस्ट्रक्ट कर देता है कि मैंने सो एंड सो नंबर का चेक इशू करा है तो प्लीज़ ये चेक से कोई पेमेंट नहीं होना चाहिए। तो ये तीनों सिचुएशन होते हैं बेसिकली, इसके अलावा तो और कोई सिचुएशन नहीं होता है जनरली। तो फिर इसके बाद हमें क्या करना चाहिए और हमें कैसे मालूम चलेगा बेसिकली कि चेक क्यों रिटर्न आया है, चेक क्यों बाउंस हुआ है। तो जब बैंक आपको चेक भेजता है, चेक रिटर्न करता है, तो उसके साथ एक मेमो भी इशू करता है और वो मेमो में मेंशन होता है कि चेक क्यों रिटर्न हुआ, क्या रीजंस है। इनसफिशिएंट फंड होगा तो इनसफिशिएंट फंड मेंशन करेगा, बैंक का अकाउंट अगर क्लोज हो गया तो वो मेंशन करेगा, जो भी रीजन है वो मेंशन करेगा। तो जिसके अकॉर्डिंग आपको मालूम चलता है कि क्यों चेक मेरा रिटर्न हुआ है, क्यों cheque bounce हुआ है। तो ऐसे में बेसिकली आपको क्या कर सकते हैं, आप डायरेक्ट केस फाइल कर सकते हैं क्या? तो इसका सिंपल आंसर है नहीं। इसके लिए आपको सबसे पहले एक नोटिस सेंड करना होता है सामने वाली पार्टी को कि जिससे उसको मालूम चल सके कि cheque bounce हो गया है। तो आपको एक नोटिस सेंड करना होता है बाई पोस्ट ओनली, क्योंकि पोस्ट का जो आप लेटर सेंड करते हैं पोस्ट से वही कोर्ट ऑफ द लॉ में वैलिड होता है। तो जब जब भी आप कभी कोई लीगल नोटिस या नोटिस सेंड करें तो आप पोस्ट के थ्रू ही सेंड करें, जिससे कि आपको कभी legal एक्शन लेना है तो आपको हेल्प करेगा ये।
जो रिसिप्ट मिलता है उसके बेसिस पे आप केस फाइल भी कर सकते हैं। तो नोटिस सेंड करने के बाद कब नोटिस सेंड कर सकते हैं, पहला क्वेश्चन ये आता है। तो नोटिस जब आपको चेक मिल गया है बैंक से तो उसके विद इन थर्टी डेज, अगर सपोज आज आपको चेक मिला है बैंक के थ्रू, तो आज से थर्टी डेज के विद इन आप लीगल नोटिस सेंड कर सकते हैं सामने वाली पार्टी को। और उसमें मेंशन करना होगा आपको नोटिस में कि चेक क्यों बाउंस हुआ, कब बाउंस हुआ, रीज़न क्या है, और मेमो को भी उसमें सब अटैच करना होता है। उसके बाद आप उसको सेंड कर सकते हैं। और उसमें कुछ क्लॉजेस भी मेंशन करने होते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि सामने वाली पार्टी को 15 डेज़ का एटलीस्ट टाइम देना होता है, ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है। तो आप वो मेंशन करेंगे कि लीगल नोटिस मिलने के बाद 15 days, within 15 days I need my payment. अगर वो 15 डेज़ में आपको नहीं मिलता है तो आप 16 day cause of action arise होता है, मतलब 16 डे के बाद आप कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं। और नेक्स्ट ये भी मेंशन करना होता है कि अगर आप चाहें तो ये आपके डिस्क्रिप्शन के ऊपर है कि पेमेंट जो करना है उस पर इंटरेस्ट आप मेंशन कर सकते हैं। जैसे कुछ लोग 18% तक इंटरेस्ट मेंशन करते हैं, कुछ लोग 8%, 10% वैरी करता है पीपल टू पीपल, कुछ लोग 24% तक का भी इंटरेस्ट डिमांड करते हैं। तो ये तो बेसिक एक कंपोनेंट हो गया नोटिस सेंड करने का। इसके बाद जब 16 डे, अगर विद इन 15 डेज में आपको पेमेंट नहीं मिलता है तो आप 16 डे को आप कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं under section 138 of negotiable instrument act. It means cheque bounce होने के बाद आपके पास 45 डेज का टाइम पीरियड होता है, 30 डेज लीगल नोटिस सेंड करने के लिए और 15 डेज आपको पेमेंट रिसीव करने के लिए वेट करना होता है। तो basically 45 days you have to wait for the payment. अगर नहीं ऐसे में पेमेंट मिलता है तो 46 डे आप कोर्ट को अप्रोच कर सकते हैं। तो ऐसे में कौन से कोर्ट को अप्रोच करा जाता है, तो इसमें बेसिकली आप दो कोर्ट्स को अप्रोच कर सकते हैं। एक है जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास और सेकंड या तो से आप मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट को अप्रोच कर सकते हैं ऐसे केसेस में केस फाइल करने के लिए। तो अब डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या रिक्वायर्ड है at the time of filing of case. तो आपको बेसिकली चार डॉक्यूमेंट्स का रिक्वायरमेंट होता है। फर्स्ट, ओरिजिनल चेक का कॉपी, जो चेक आपको बैंक से मिला है उसका एक कॉपी आपको सबमिट करना होता है। सेकंड होता है रिटर्न मेमो, जब बैंक आपको चेक रिटर्न करता है तो उसके साथ एक मेमो भी इशू करता है, वो मेमो अटैच करना होता है। थर्ड होता है डिमांड नोटिस, जो आपने नोटिस भेजा था सामने वाली पार्टी को पेमेंट के लिए उसका एक कॉपी आपको सबमिट करना होता है। और फोर्थ होता है आपको पोस्टल रिसिप्ट, जब आपने सामने वाली पार्टी को पोस्ट के थ्रू जो लेटर भेजा था उसका एक रिसिप्ट आपके पास रहता है, वो रिसिप्ट अटैच करके मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट या जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास जो भी आपके नियरेस्ट अवेलेबल हो उसको सबमिट करना होता है। दैट्स हाउ कोर्ट बिगिन करता है ये चारों डॉक्यूमेंट्स के बेसिस पे आपका केस स्टार्ट होता है। तो गाइज़ ये था डिसऑनर ऑफ चेक के रिगार्डिंग। और एक लास्ट में मेंशन करना चाहूँगा इसमें पनिशमेंट क्या होता है। तो पनिशमेंट बेसिकली दो साल का जेल टर्म है या कोर्ट पेनाल्टी लगा सकता है। अगर सपोज टेन थाउजेंड अमाउंट है तो कोर्ट सामने वाली पार्टी को ट्वेंटी थाउजेंड पेमेंट करने के लिए इंस्ट्रक्ट कर सकता है। तो ये बेसिकली कंपोनेंट्स था चेक डिसऑनर होने का। चेक डिसऑनर होने पे क्या लीगल रेमेडी अवेलेबल है और हमें क्या एक्शन लेना चाहिए और क्या इसका प्रोसेस होता है। तो गाइज़ अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you so much. Video को लाइक और शेयर करना ना भूलें and please subscribe the channel. Thank you.